जैहिन आप लोगों को हम कंकाल के बारे में टोटल बता दिये थे 206 हड्डिया कहां होती हैं कितने प्रकार की होती हैं सारा नाम बता दिये थे आज हम आपको हड्डियों के जॉइंट्स के बारे में बताते हैं हड्डियों के जॉइंट्स को हम लोग हिंदी में कहते हैं संध जहांगा दो हड़ि को ग Sabbath करते हैं मनेल यह संधिक करते हैं या कई प्रकार की होते हैं इन्हें हम लोग ये किग सबसे पहले हम सब 2 किर्फ वो मूव नहीं कर सकता है हिंदी में हम लोग एक और उसका नाम हम von फाइब्रस जॉइन वैसे हड़ी जो जूड़ी तो है लेकिन कभी भी हील डूल नहीं सकती है इसे हिंदी में कहते हैं अचल संदी यानी चल संदी रेशिदार संदी विसे कहा जाता है यह हील ही डूल नहीं सकती है, जैसे दात, दात भले हड़ी नहीं लेकिन वो जाबडा से पकड़ा हुआ है, कभी दात हीलेगा नहीं है, हीलने लगा न तो समझ ये कि अब 10-15 दिन में तूट जाएगा, अब ये से खोपड़ी, खोपड़ी की हड़ी जुड़ी हुई है, ले लोग का ये इम्मूवेबल का हम क्या कहेंगे, फाइबरस, अचल संधी या फिरेशेदार संधी, दात और खोपड़ी में पाई जाती है, आप यहां खोपड़ी के ऊपर ये देख रहे होंगे, ये इसकल वाला हिस्सा, इसकल में कितनी हड़ीयां होती हैं, आपको बता इम्मूवेबल हो गई, या अचल संधी हो गई, फाइबरस या फिर सूचर संधी, दूसरी जो कटेगरी आती है हाड़ीयों के जॉइंट की वो आती है, आपको पता है, इसकी तरह एक दम एक जगार आ सकती है, ये हलका सा मूवेबल का एक दूसरा नाम जिसे कहते हैं, इस इसलिए इसे कहते है, अपूरुन संधी, अब ये कहां पाई जाएगा, रिफ्स में और बैक बोन में, देखें, छाती की जो हड़ी होती है, जब हम सांस लेते है, तो थोड़ा सा फैल जाता है, आप देखते होंगे कि कभी भरती वगरा में जाते हैं, लो पुलीस वगरा म इदर घूम जाएगा, तो ये जो है, हलका घूमने का काम करता है, इसलिए इसे कहते हैं, स्लाइटली मूवेबल ये रिफ्स और बैक बोन में पाई जाता है, इन हड्डियों में किया खासियत है, कि इनके लेयर दर लेयर काटिलेज, यानि उपास्थी की संख्या पाई जा इसे काटिलेजीनियस कहते हैं, इसमें एक और खासियत, अगर ये हड्डी टूट गई ना, तो फिर आपको पलास्तर की कुछ खासा हो सकता नहीं पड़ती है, यहां आप देखें रिफ्स के ये जो येलो वाला एरिया, ये काटिलेज है, हम ये रिफ्स जब पढ़ा रहते तो आपको बताया थे, ये काटिलेज की होती है, ये बहुत हलका सा मूव करती है, रिड की हड्डी भी देखेंगे, ये हलका सा इसे घूमी रहती है, ये इस टाइप का, और इसके परत दर परत काटिलेज है, एक हड्डी है, फिर काटिलेज है, हड्डी है, काटिलेज, चेप्टर इसके लेटर में पढ़ाया है तो यह वाला जो हो गया यह स्लाइटली मूव करते हैं सब यह दोनों हड्डियां इम्मूवेबल देख लिए फाइबरस और स्लाइटली मूवेबल काटली यह जेनियस भी देख लिए अब में जो कोस्टन आते हैं वह आते हैं फ्रीली मूवेबल से नाम से बहुत जादे मूव कर सकते हैं जैसे मेरे हाथ को दिखें इतना मूव कर सकता हैं इसलिए freely movable वाली हड्डियों को हम synovial joint भी कहते हैं देखिए इन जितनी भी joint है इनका एक English नाम है और साथ ही साथ एक technical नाम है जैसे movable technical नाम हो गया आपका fibrous यहां पर आपका slightly movable technical नाम हो गया cartilage genius यहां freely movable और technical नाम हो गया synovial हिंदी क्या है यह चलबे नहीं करेगा अप पूरा हुमच के चलेगा इसलिए पूरण संधीक आएंगे इसकी जो category होती है वो 5 basically होती है पांच category लेकिन हम आपको 6 पढ़ाएंगे जैके जनरली 5 एक category होता है अब एक हो गया ball and socket पहला कौन हो गया ball and socket socket मतलब गढ़ा ball मतलब उसमें आके fit हो गया अब वो घूम सकता है इधर उदा तो उसके कहते है ball and socket यह basically जहां बड़ी हड़ीयां जुड़ती है वहा होता है जैसे हाप का यह humorous उपर वाला कंधे से आके जुड़ा है तो यह क्या है आप यहाँ ध्यान से देखिए जो हाथ की हड़ी है यहाँ ball type की है और कंधे में socket type का खाली जगा है यह उ ball and socket कमर की जो हड़ी आती है यह जो आके पैलिविक से जुड़ा रहता है यह सब हड़ी तो आगे पीछे हो सकता है दहीने बाय हो सकता है पैर को आप गोल गोल भी ऐसे हलका नचा सकते हैं वहाँ पीटी वगरा योगा के समय देखते हैं पूरा कमर वगरा हिला दिया जता ह तो इसे हम लोग क्या कहते हैं लोग वह यह जो है ball and socket है हिंदी में इसे कभी-कभी पुछता है कंदुक खली का यह कहां बेसिकली दिखेज़ेगा है कमर में कमर में भी इस्पेसली कोन हड़ी में यह नीचे से जो आरी यह फीमा और यह पैलिविक और कंधा में यह वहला humorous हो गया कंदा से आखे जुड़ी जाता है इसी freely movable का जो दूसरा category हो saddle है अब आप थ्वासा ध्यान से समझेगा ball and socket का जो last अच्छा रहा है वो S से है तो S से ही याद रखिएगा saddle यह saddle जो है न वो कुछ और नहीं है बलकि ball and socket का ही एक छोटा रूप है यह ball and socket बड़ी इसी का छोटा रूप है saddle जो जो बहुत मतलब size में छोटा होता है जैसे अउठे की हड़ी आप बाकी अंगलियों की तुल्ना में आप अंठा को जादे घुमा सकते है इधर भी आ सकता है इधर भी जला जाता है इधर भी जला जाता है तो यह एक तरह से ball and socket का ही है लेकिन सा उसका छोटा रूप है अंठा की हड़ी आप इसको कहीं भी लेजाब बाकी अंगलियों की तुल्ना में आप अंठा को जादे फ्री कर सकते है इसलिए तो अंठा को अंगली में नहीं रखते है वनना चाक्तों फिंगर यह थो थम कई से हो जाएगा थोड़ी अलग कैटे लेगरी देखते हैं वह हिंज बॉन की देखते हैं हिंज बॉन को हम हिंद हिंज होता है हिंज को हम लोग हिंदी में कहते है कबजा संधी कबजा दरवाजा का कबजा जो होता है एकके और खुलता है लिखा रहता है पूस धकेली है पूल खीचिए पता चला खीचने के तो याराम से आजाएगा केहुनी इधर भी चल जाएगा अब यहीं पर कपजा लॉक आप पाएंगे तनी निच्छे चल तो ले भाई सब आप जादे करेंगे तो टूट जाएगा यहां से एक ही और जाएगा कपजासंदी घुठना घुठना को सुधभासा में क्या का जिता ठेउना बोला जाता है तो ठेउना भी देखिए पीछे आएगा आगे थोड़े आएगा ठीक हुआ आगे नहीं आता वरना चलते वक्त आगे आजाता अदमी उलट जाता इसे ही करके इसमें आप देखेंगे तो क्योनी वगरा में हो गया तू सब लड़किया को देख रहा तो यहां से भुटना कोई से थोड़ी न ले आ सकता है इसके आगे की डिरेक्शन में तो जब एक ही डिरेक्शन में मूव होता है तो उसे हम लोग कहते हैं हिंज बोन हिंदी में करते हैं कब्जा संधी कब्जा संधी को हम लोग क्या करते हैं यह कहां मिलेगा आपका केहु अब जैसे हुंचा देंगे तो काटी न निकलेगा अना पूरी तरह पकड़ा रहेगा वो हर डिरेक्शन में थोड़ा थोड़ा घूम जाएगा थोड़ा उपर नीचे दहिने बाएं हलका सा घीचेंगे तो इधरो आजाएगा लेकिन पूरी तरह से नहीं आएगा तो वैसी ह फाइभोट संधी गर्दन में पाई जाती देखेंगे तो अगे पीछे दहिने बाएं उपर नीचे भी हो सकता है उसे तो उसको हम लोग क्या कहते हैं पाइभोट संधी लेकिन यहीं पाइभोट में दू हो जाता है एक इलिप्सौइड भी आ जाता है धीखिये ध्यान से स तो यह गर्दन की हड़ी हम आपको पढ़ा चुके हैं, गर्दन की हड़ी साथ होती है, इसे हम सर्भाइकल कहते हैं, स्वाट का नाम होता हैaire हाट्लस हिए हम इसकेलेटन में पढ़ा हैं, तो Atlas हो गया, ते इसकल और एटलस जहा जुड़ा रहता है, यानि एक्दम यह वाला पोर्शन, इसे हम लोग कहते हैं इलिप्सएड, यह क्या करता है? यह गरदन को आगे और पीछे ले जाता है, यह वाला जो मूमेंट हो रहा है, यह किस के वज़ने है? इसकल और एटलस के वज़ने हो र यह दहिने भाई भी है तो यह जो दहिने भाई हो रहा है न यह भी एक मुमेंट हो रहा है यह मुमेंट क्या है तो यह मुमेंट है जो पहिल की हड़ी है गर्दन की उसमें और गर्दन की दूसर की हड़ी है उसमें यानि पहिल की हड़ी का नाम होगे एटलस दूसरा का का ना माने में मदद करती है तो इसको हम लोग कहते हैं पाइभोट संदी खूटी संदी यानि जो उपर वाला है उसे हम लोग क्या कहेंगे इलिपसाइड जो जस्ट उसके नीचे वाला उसे क्या करते हैं पाइभोट पाइभोट क्या करता है दैनेव आई एलिपसाइड क्या करता ह उपर नीचे का काम करता है फूटी संदी यह बहुत ही रेयर कभी पूछता है हलाकि यह होता है इसलिए हम बोले था ना कि पाइबोर्ट को दो टाइप में हो जाता है तो पाइबोर्ट समझ में आगे आप लोगों आप बताए यह फ्रीली मोवेबल का तो लगबग लगबग सब देख लिए यह बच गया ग्लाइडिंग क्या हता है एक हड़ी दूसरी हड़ी पर केवल रखी रहती है वो केवल एक दूसरे पर थोड़ा सा फिसलती है उसे हम लोग क्या कहते हैं ग्लाइडिंग ताब किया ऊंपन में हमनों क्या करते हैं एसे की हटेली को यहां से पकड़ के हगा देते थे कि फिसले नहीं और उपर से दबाते थे चिलाने लगता था यह एक दूसरे पर फिसलती है तभी तो हम अपने आजूरी आजूरी समझते इसको जो कटोरवा टाइक कहो गया बचपन मैं पानी पीता था इसकूल में जाके मुह लगा के पीदो तो सब गली देने लग तो यह क्या है यह कैसे मूड रहा है गलाइडिंग जो घुमता है इसी वाज़ से इसमें कुछ समान अमान हम लोग रख सकते हैं जैसे यह उठी पहिनी यह लग रहा है कुन महिला का हाथ है यह इतना तो यह देखे तो यह क्या हो गया बैसाब कलाई की हड़ी और यह जो अब्लिकेटर था फ्रीली मूवेबल यह छोटी हडियों में होता है आप इसका एक है इसका स्क्रीन सॉट ले लिए फिर हम आपको हडियों के बारे में बताते हैं गठिया वगरा कैसे हो जाता है हडियों के बारे में कुछ और समझ यह कि अगर कहेगा कि हडियों में कौन से तर्ल समवहनी उत्तक पित्पी स्थ मुस्थ म जोरका ये से हड़ी सरीर में तो सब्वत्र होती है। उस जॉइंट पर एक लिक्वीड पही जाता है चिसे हम लोग्त कहते हैं साइनोवेल राव साइनोवेल लिक्वीड गड़िए किसी भी हड़ी को Easily move करने के लिए मदद करता है, जैसे दरवाजा में कब्जा होता है ये लिए तो सबस्क्राइब गोधि। तो वहाँ भर जाएगा UREAK ACID जहां UREAK ACID सरीर में बढ़ा वो ÜREAK ACID ही barre साइनोवियल को घटा देगा अब लिक्वीड घट गया अब आपके दरवाजा में ग्रीज घट गया तो दरवाजा खोलेंगे तो चौए चौए बोलेगा वैसे आपके सरीर में जैसे बुड़ापा में यूरीक ऐसी बढ़ेगा साइनोवियल घट जाएगा अब आपकी लाठी ले रहेगा अब वह इट जाएगा तो उठेगा एदम कोहर कोहर के वे बुड़ापा बड़ी खतरनाक होता है तो गठिया में यूरीक एसी बढ़ जाता है अब एक चीछ द्यान से समझे टेंडम और लिंगामेंट क्या हो जाते हैं सब टेंडम किसे का जाता है जहा मांस पेशी आखिर मांस जो है वो हड़ी से पकड़ा है कि नहीं अईसे अलगे थोड़े तो जूल रहा है तो जहां मांस और हड़ी जूडे रहते हैं उसे हम लोग कहते है टेंडम आप इसे shortcut में अगर लिखना चाहें तो इसे आप मैट लिख सकते हैं कैसे देखिए M से मांस, A से 80 यानि हड़ी, 80 से tandem मांस और हड़ी जहां मिलते हैं उसे tandem कहते हैं अगर आप chicken बनाते होंगे कुकर में और अगर बारा सीटी लगा दीजिए जहां 12 सीटी लगा देंगे तो tandem जतना है वो बलके खतम हो जाएगा तो उकर जब खोले किनदा हड़ी अलग मिलेगा मांस अलग मिलेगा हड़ी और मांस को कौन जोड़के रखता है tandem किसी किसी में tandem बहुत जादे होता है तो कोई-कोई मुर्गी लाइएगा ना बूढ मुर्गी उससे शुरा के मीटवे नहीं गलता है उसका गलवे नहीं करें घींचना पड़ेगा इससे उसको खीचके काई के लिए बूढ मुर्गी का tandem जो है तगड़ा था यानि हड़ी से मांस बढ़िया से पकड़ा हुआ था बुड़ापा में tandem जूल जाता है आदमी का सरीर एक दम अब लिंगामेंट क्या होता है जहां हड़ी हड़ी से जूड़ी रहती है उसे हम लोग क्या कहते है लिंगामेंट जैसे आप इस एकजामपल में देखें यह हड़ी हर यह हड़ी यहां मांस की परत है तो यह तो हो गया वाइस अब टेंडम लेकिन यहां देखेंगे अगर एक हड़ी यह है और यह हड़ी आज कल डॉक्टर एक टेक्निकल भासा का परियोग कर रहा है जहां जॉइंट से हड़ी टूट रहा है तो पेसेंट को डरवाने के लिए कर रहा है ओमाइगा उसको का पता है अभी कुछ टूट गी लोगोगी लोगी अगर आप नहीं जानते हैं तो बढ़िया से खाली कर लेगा तो यह क्या है कि अगर जॉइंट से टूटा है कहीं से ठेवना वगरा से टूट गया जॉइंट से तो वहां का लिंगमेंट टूट गया तो ड प्रेक्चर हो गया अब तो कुछ दिन में यह भी कहेंगा सा कि यह हो लिंगमेंट टूडी है यहां पर लिंगमेंट जो हता है वो हड़ी और हड़ी के जॉइंट होता है मांस पेसी में पढ़ाएंगे एक मांस भी दूसरे मांस को पकड़ कर रखता है मांस पेसी भी पकड़ के रखती है जिसे हम लोग सेलेक्सोर के नम से जानते है मांस और मांस के जोड़ को सेलेक्सोर हड़ी और हड़ी के जोड़ को लिंगामेंट हड़ी और मांस के जोड़को या मांस और हड़ी के जोड़को बात को बराबरे है उसे क्या कहते हैं टेंडम कहते हैं देखे एक X-ray की जाच के लिए भी होती है जैसे हड़ीों की जाच के लिए जो होता है X-ray होता है वो 6 रोंडजन पर किया जाता है एक्सरे की खोज रोंडजन ने किया था, इसके मापने की यूनिट जो ही काई है वो रोंडजन है, 20 रोंडजन से उपर का एक्सरे कर दिये जाएगा न तो आपको बीमारी हो जाएगी, आज जो पर्माडू बं फटता है न उसमें 200 रोंडजन का एक्सरे निकलता है, तो डी के अंदर का फोटो बना के चला जाता है यह केवल छे रोंड जन पर होता है हमारे का परमाड़ु बना 200 रोंड जन पर बन जाएंगे मचारदानी इस पार से उस पार दिखने लगेगा अब यह सब के बारे में हम आपको आगे कभी बता देंगे PDF वगरा के लिए जाईसे हम आपको information दे देंगे कि इन सब चीजों का जो PDF वगरा है वो जब आप जल्दी लॉंच होने वाला 15 अगस्त के लगबग में तो उसमें हम आपको बता देंगे तो वहाँ आपको PDF मिल जाएगा इसके टेस्ट बन टॉपिक वाइस टेस्ट वगरा की बिवस्ता हो जाएगी अभी इतना समझें मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन